नमस्कार, मैं नीता शर्मा। आज मैं लेके आई हूँ पनीर चीला। एक कटोरी बेसन लेते हैं, आधी कटोरी दही, कस किया हुआ खीरा, एक चम्मच नमक, आधा चम्मच बेकिंग पाउडर, आधा चम्मच बेकिंग सोडा। इसको अच्छे से मिला लेते हैं। थोड़ा सा इसमें पानी डालेंगे और इसको मिलाएंगे। हमें इसको ज़्यादा गाढ़ा ज़्यादा पतला नहीं करना है। इसमें थोड़ा सा पानी हम और डालेंगे और इसको फेंटेंगे। बनके तैयार है। एक कढ़ाई में बटर डाल देते हैं और कलछी की सहायता से इसको चारों तरफ चलाएंगे। अब जो मैंने बैटर बनाया था उसको इसी में डाल देते हैं। एक चम्मच और डाल देते हैं। अब इसके ऊपर हम पनीर कस करेंगे। पनीर अच्छे से कस हो चुका है। अब हम एक बैटर इस पर और डालेंगे। चारों तरफ से वो ढक देते हैं। थोड़ा सा पनीर और डालेंगे और पाँच मिनट के लिए इसको पकने देंगे। पाँच मिनट हो चुके हैं। चीला एक साइड से पक चुका है। अब इसको हम पलट लेते हैं। थोड़ा सा कढ़ाई में बटर और डालेंगे। कलछी से इसको चारों तरफ से फिर चलाएंगे और चीला उसी में डाल देते हैं। थोड़ा सा इसमें बटर और डाल देते हैं। पनीर चीला अच्छे से पक चुका है। अब इसको एक प्लेट में निकाल लेंगे। देखिए कितने अच्छे से फूल चुका है। अब इसके ऊपर हम थोड़ा सा पनीर और डालेंगे। हमारा बटर चीला बन करके, हमारा पनीर चीला बनके तैयार है। आप भी बनाइए, खाइए और हमें कमेंट में ज़रूर बताइए।